मेरे एक सब्सक्राइबर है और आपने कमिल बॉक्स में पूछा कि All About क्या है तो आईए फ्रेंट्स उनकी confusion को खत्म करते हैं यानि हम वाट All About का इस्तिमाल तब करते हैं जब हम किसी चीज की इंपोर्टेंस को emphasize करें यानि किसी चीज की value को जोड दे कर बताएं Let's see some examples It's All About Money It means जो है पैसा है या पैसा ही सब कुछ है या या सब कुछ पैसा के बारे में है It's All About English Grammar Means English Grammar is Man Motivator यानि English Grammar ही सब कुछ है या जो है English Grammar ही है या सब कुछ English Grammar के बारे में है It's All About My Career It means मेरा कैरियर ही सब कुछ है या जो कुछ भी है मेरा carrier ही है या ये सारी बाते मेरे carrier के लिए है It's all about honesty means सब कुछ इमानदारी के लिए है या जो है इमानदारी ही है It's all about your safety यानि सब कुछ आपकी safety के लिए है या जो कुछ भी है आपकी safety के लिए है या यह सारी बातें आपकी safety के लिए है आईए कुछ और examples देखते है It's all about you जो हो, तुम हो या सब कुछ, तुम हो या जो कुछ भी है, तुम्हारे लिए है या जो कुछ भी है, तुम्हारे बारे में है It's all about him याने सब कुछ वही है या जो है, वही है या ये सारी बाती उसी के बारे में है It's all about her means जो कुछ भी है वह है या ये सारी बाती उसी के बारे में है तो उमीद करता हूँ friends कि आपको यह topic शांदार तरीके से समझ में आया कि all about क्या है अगर वाकई आपने इस concept को समझा तो क्या इस topic पर कुछ sentences कमें बॉक्स में लिखेंगे कुछ sentences कमें बॉक्स में लिखें ताकि मैं चेक करके बदा सकू कि आपने सही सीखा या गलत फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे lessons के साथ तब तक के लिए बाई